एक मशहूर कहावत है, जैसी करनी वैसी भरनी। ये कहावत आपने सुना ही होगा, वैसे ही आज मेरे दिन भर गए। तो welcome to the another filmi review of चूतिया बनाने का। हेलो गाइस एंड भैंसेस, मैं Suraj Kumar. सबसे पहली बात तो अगर आप लोग मेरे वीडियो में एंटर हो रहे हो तो उससे पहले थोड़ा थोड़ा शर्म कर लो यार, प्लीज एटलीस्ट पाव पाव किलो तो शर्म कर लो, क्योंकि अगर आप शर्म करोगे तभी तो इनका वीडियो चलेगा। फिर पता नहीं वो किसको बोल रहे शर्म कर रहे, पर करो प्लीज करो। जी हाँ, मैं उसी मैडम की बात कर रहा हूँ जिनका वीडियो देखता हूँ तो ऐसा लगता है आलू के ऊपर भोड़ीला पड़ गया है और वो भोड़ीला कविताएं सुना रहे हैं फिल्म रिव्यू के नाम पे, एंड जिनका चैनल सलमान भाई, करण जौहर, अनन्या पांडे के भरोसे ही चल रहा है। फिर चाहे उनको कितना भी वो गाली दे दे के चलाए, लेकिन चलेगा तो उनके ही भरोसे, वरना इनका चैनल का घंटा कोई गिनती नहीं। तो सबसे पहली बात तो आप लोग को मालूम है कि इस साल इरफान खान साहब हम सबको छोड़ के चले गए, तो सब लोग ने वीडियो बनाया एंड मैंने भी एक वीडियो बनाया जहां पर मैंने अपना लगाव एंड एक फीलिंग शेयर किया एंड मैंने उस वीडियो का मोनेटाइजेशन ऑफ रखा। भाई मैं इतना कायर नहीं हूँ यार, मैं उसका ऑफ रख दिया था मोनेटाइजेशन। लेकिन फिर इस चाची ने भी वीडियो बनाया, इस चाची ने वीडियो बनाया Irrfan Khan best movies of all time. चलो अच्छी बात है, लेकिन उसके अंदर इस चाची ने टैक्स क्या डाला मालूम है? Irrfan Khan death, Irrfan Khan death news, Irrfan Khan death updates. अब आप समझ सकते हो। अच्छा, उसके बाद सुशांत सिंह राजपूत भी गुजर गए थे एंड सबसे पहली चीज जो हमें सुनने में आई थी कि वो डिप्रेशन एंग्जाइटी था, तो सबसे पहला कर्तव्य होता था उस पर वीडियो बनाने का। तो जी हाँ, मैंने उस पर वीडियो बनाया कि कैसे डिप्रेशन को फाइट करे, ये वो ये वो। तो दीदी ने भी वीडियो बनाया, तो दीदी ने कौन सा वीडियो बनाया? Sushant Singh Rajput versus Bollywood nepotism. लेकिन उसके टैग्स में भी इन्होंने यही डाला, Sushant Singh Rajput death, Sushant Singh Rajput movies. इसमें मूवीज कहां से आ गया भाई? चलिए कोई बात नहीं। उसके बाद दीदी ने इंसाफ समझ के बहुत सारे वीडियो बनाए, लेकिन दीदी ने कभी भी सुशांत सिंह राजपूत के जस्टिस के लिए Twitter पे एक भी ट्वीट नहीं किया, एक भी नहीं किया। चलिए कोई बात नहीं। उसके बाद दिल बेचारा, जो बहुत ही ज़्यादा क्रेज में आ गई थी मूवी, सुशांत सिंह राजपूत की आखिरी मूवी थी, तो दीदी ने उस पर वीडियो बनाया, लेकिन उसको मालूम था कि इस पर बहुत ज़्यादा क्रेज है, तो इस पर उसने थंबनेल डाल दिया, थोड़ी सी शर्म करो। ठीक है, हम लोग शर्म करते हैं, बस आप उस वीडियो पे views कमा के नोट गर्म करो, वही कर सकते हैं आप। लेकिन मैंने क्या किया, दिल बेचारा का movie review किया एंड उस मूवी का जितना भी अमाउंट जनरेट हुआ वो आसाम फ्लड में हमने डोनेट कर दिया। हमको लगा कि नहीं भाई आखिरी मूवी है, इससे बेस्ट कुछ किया नहीं जा सकता, यही करते हैं हम आसाम फ्लड में डोनेट कर देते हैं। उसके बाद आक्रोश बढ़ा एंड सड़क टू को सबने बॉयकॉट किया, लेकिन नहीं, दीदी ने सड़क टू पे भी थोड़ी सी शर्म करो, क्योंकि views पे तो नोट उनको गर्म करना है। तो फिर चालू हो गए वापस दीदी। चलिए उसके बाद दीदी ने एक और वीडियो बनाया एंड उस वीडियो में उन्होंने बोला कि आने वाले बॉलीवुड के इन इन फिल्मों को हमें बॉयकॉट करना चाहिए। उस वीडियो में था सूर्यवंशी, खाली पीली एंड बहुत सारी फिल्में थे। तब मैं ये सोचा कि ये मैडम बोल रही है बॉयकॉट करने के लिए, तो चलो ठीक है, वो तो बॉयकॉट करेगी, लेकिन ये वही मैडम थी जिन्होंने बोला खाली पीली को हम बॉयकॉट करेंगे एंड ये वही मैडम है जिन्होंने खाली पीली का रिव्यू सबसे पहले दिया।
क्योंकि उसको पैसा कमाना है एंड आपको बेवकूफ बनाना है। देखो ये वैसे ही लोग हैं जो चाय के अंदर गुलाब जामुन डाल के खाते हैं, इतना याद रखना। एंड इनकी सारे वीडियोस को नोटिस करोगे ना आप ध्यान से तो देख लेना, जो जो लो बजट की फिल्म है जिसका क्रेज या बज़ कम है ना, उस फिल्मों के थंबनेल में सलमान भाई का नाम रहेगा। सलमान भाई शर्म करो, सलमान भाई माफ करो, सलमान भाई माफ करो। अबे वो सलमान खान है, वो माफ नहीं, तुम्हारे चैनल को साफ करेगा, पता भी नहीं चलेगा। फिर आप बोलोगे अपने थंबनेल में सलमान भाई मैं आपके साथ हूँ प्लीज, ऐसा करोगे, इतना याद रखना। आइए उसके बाद सबसे बवाल चीज, अनबिलीवेबल चीज आपको बताता हूं। देखिए आपको मालूम है कि शाहरुख खान की अपकमिंग फिल्म पठान, उस फिल्म का शूटिंग दो दिन पहले ही जस्ट शुरू हुआ है। बॉम्बे में सेट लगा है, वहां पे शूट शुरू हुआ है, शाहरुख भाई गए, लेकिन शाहरुख भाई को इतना पता ही नहीं कि उनका पठान का ट्रेलर टीजर सब आ गया है यूट्यूब पे। एंड हमारी दीदी ने पठान का टीजर ट्रेलर रिएक्शन भी डाल दिया है, जबकि अब तक शूटिंग भी शुरू नहीं हुई। मतलब शाहरुख भाई कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं यार। मैं जाके शाहरुख भाई को बताऊंगा, फिर शाहरुख भाई भी बोलेंगे कि अच्छा इधर बोला उसको एक कान के नीचे मारो, इधर मैं शूटिंग कर रहा हूँ, उधर उसने मेरा ट्रेलर भी बना दिया, वाह <laughs> मतलब क्या कॉमेडी रहेगी यार। आइए अच्छा मैं आपको एक स्मार्ट टेक्निक देता हूँ। अगर जिसके डेढ़ मिलियन सब्सक्राइबर्स है एंड उसको वन लाख से टू लाख के बीच में व्यूज आए ना, तो वो फ्रस्ट्रेट हो जाता है। अब जैसे कि यही बंदी ने वैसे ही किया, जैसे ही मास्टर का टीजर आया, इसने मास्टर का ऐसा डाला था, master teaser trailer reaction, and उसका थंबनेल कुछ ऐसा था, लेकिन फिर व्यूज ही नहीं आए, फिर उसने थंबनेल ऐसा रख दिया। ओ भाई क्या मतलब यार, रत्सासन का बाप यार, मतलब क्या ही बोलूं यार, व्हाट अ फैंटास्टिक मूवी यार। ऐसा ये हर बार करती, हर का हर बार। एंड सपोज करो कोई मूवी का सिर्फ और सिर्फ पोस्टर आता है, तो दीदी ऐसा डालती है X Y Z movie poster teaser trailer reaction. मतलब कुछ भी आप सर्च करो उस मूवी के रिलेटेड, ये बंदी का वीडियो टॉप में रहेगा। अगर आप X Y Z trailer search करोगे तो ये वीडियो टॉप पे रहेगा, टीजर सर्च करोगे ये वीडियो टॉप पे रहेगा, मूवी सर्च करोगे तो ये वीडियो टॉप पे रहेगा। अब आपको मालूम है प्रभास की दो बड़ी फिल्म है, आदिपुरुष, राधेश्याम, इसका सिर्फ और सिर्फ पोस्टर है, लेकिन दीदी ने ट्रेलर भी निकाल दिया। राधे का अब तक टीजर भी नहीं आया, लेकिन दीदी ने राधे का टीजर ट्रेलर दोनों निकाल दिया। ओ भाई इस हिसाब से तो दीदी केजीएफ चैप्टर फाइव तक पहुंच जाएगी। ओ भाई असुर का बाप, <laughs> सॉरी सॉरी सॉरी, मैं बस इतना ही कहना चाहता हूं। अब कुछ लोग आएंगे कहेंगे कि वो बंदी अपने मेहनत से आगे गई है। एक सेकेंड, आप मेहनत की बात कर रहे, मेहनत तो तुम्बाड़ में भी लगी थी, लेकिन ठग्स ऑफ हिंदुस्तान ज़्यादा कमा ली। तो कई दफ़ा ऐसा हो जाता है कि लोग मेहनत को नहीं, बेवकूफ़ बनाने वाले लोग को ज़्यादा जल्दी आगे पहुंचा देते। और यहाँ पे भी ऐसे ही हो रहा है। अगर आपको मेहनत देखना है तो जाके देखो ना, Prateek Burade, B N F T V, अभी का रिव्यू, चर्चा with Burani, tried and refuse production, फिर क्रेजी फॉर मूवीज, ऐसे जाके देखो क्रिएटर्स का, जिनके रिव्यू के अंदर एक फीलिंग रहता है, जो फिल्मों को एक्सप्रेस करते हैं। अरे जाके वो देखो। देखो मेरे को भी देखोगे या नहीं देखोगे कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मैं कोई फिल्म रिव्यूअर है ही नहीं, मैं एक छोटा मोटा एंटरटेनर समझो, मैं अपने आप को कोई बड़ा तोड़ू समझता नहीं और बहुत बड़ा क्रिएटर घंटे से मैं वो भी नहीं समझे। लेकिन ये बंदी जनता को घंटा समझती है, इतना याद रखना। अगर जनता का फर्क पड़ता तो ये बॉयकॉट बोलती तो बॉयकॉट करती भी। अगर आपको मेहनत देखना है तो उन लोगों का जाके देखिए, इसका नहीं जो थंबनेल से ऐसे ऐसे चीज डाले बस। एंड वो लोग research करके वीडियो बनाते हैं भाई, ना कि थंबनेल में हवस भर के। प्लीज़ अभी भी टाइम है, समझो आप लोग, मेरे को इससे कोई हेट नहीं। मैं तो खुश था जब स्टार्टिंग में इसका वीडियो देखता था तो मुझे ऐसा लगता था यार क्या वे ऑफ स्पीकिंग है इसका, यार क्या आगे बढ़ रही है यार, बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन फिर मेरे को समझ गया टैग्स, टाइटल, थंबनेल एंड सारे फॉर्मेट से मैं समझ गया। चलिए जाते जाते मैं इतने ही कहूंगा कि देखो मेरे पास कहने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन चलो जनता होशियार है, आप लोग ये प्रूफ देख के समझ ही गए रहेंगे। मैं खोटा खोटा आता नहीं बजाने किसी की, लेकिन चलो इससे आप समझ ही जाओगे। लेकिन फिर भी मैं एक लाइन जरूर कहूंगा, देखिए कुणाल कामरा एंड deeksha sharma में एक ही सिमिलैरिटी है, दोनों खुद चश्मा पहनते हैं एंड जनता की आंखों में धूल झोंक देते हैं, यही काम करते हैं। एंड दूसरी बात, अभी भी लोगों को लगता रहेगा कि मैं उसको हेट करता हूँ, तो सुनो मेरी बात, मुझे बहुत सारे क्रिएटर्स को लेके प्राउड भी है जिनका मैंने अभी अभी नाम भी लिया है, तो प्लीज़ मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता है। एंड जिनका मैंने नाम लिया है वो लोग सुपरस्टार क्रिएटर है, फिल्म को लेके बहुत ही अच्छा एक्सप्रेस करते हैं, इनकी तरह बहस नहीं करते कविताएं सुना सुना के, तो प्लीज़ इससे आप समझ जाइए। एंड मुझे पता है ये मैडम ना बहुत लोगों को स्ट्राइक दे देती है, जो भी इनका पोल खोलता है उनको ये स्ट्राइक वगैरह दे देती है, कॉपीराइट दे देती है। तो मैडम मेरे साथ ऐसा करना ही नहीं, ओपन बोलता हूँ मैं, प्लीज़ मेरे को वो सब में काउंट भी नहीं करना। मेरा वीडियो पॉलिसी के अंदर रह के बना हुआ है तो मेरा कोई कुछ उखाड़ नहीं पाएगा। पहली बात तो अब भी मैं क्लियर करके रख देता हूँ। एंड अगर आपने ऐसा करने की कोशिश किया तो फिर ये खेल बहुत लंबा चलने वाला है। मिलते हैं अगले वीडियो में, till that good bye, take care, God bless all. And एक ही लाइन बोलूंगा कि जनता है तो हम है, तो जनता की वैल्यू करना बनता है, समझे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मिर्जापुर का बाप।